उत्तर प्रदेश के परिषदीय प्राथमिक विद्यालयों में नई शिक्षक भर्ती की मांग करने वाले अभ्यर्थियों को किस प्रकार से बेसिक शिक्षा विभाग के द्वारा गुमराह किया जा रहा है, इसके बारे में विस्तारपूर्वक बात करेंगे। साथ ही बात होगी उत्तर प्रदेश के टीजीटी पीजीटी स्तर की जो भर्ती वर्ष 2022 में विज्ञापित की गई है, उसमें और ज़्यादा पद जोड़े जाने के संदर्भ में अभ्यर्थियों के द्वारा प्रयास किया जा रहा है। क्या है पूरा मामला और तदर्थ शिक्षकों की पद को भी इस टीजीटी पीजीटी की भर्ती में जोड़े जाने की मांग उठ रही है। साथ ही साथ बात करेंगे यूपी ट्रिपल एस आयोग के द्वारा आयोजित की गई पीईटी वर्ष 2021 की परीक्षा के रिजल्ट की वैलिडिटी को बढ़ा करके पाँच साल करने की मांग अभ्यर्थियों के द्वारा उठाई जा रही है। डीएलएड में एक बड़े बदलाव को लेकर के सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी कार्यालय द्वारा एक आदेश जारी किया गया, जिसे आपको जानना बेहद जरूरी है। साथ ही बात करेंगे डीएलएड सत्र 2022-24 में प्रवेश के लिए अब तक कुल कितने आवेदन हो चुके हैं। इन सभी खबरों के अलावा शिक्षा विभाग से जुड़े कुछ महत्वपूर्ण प्रमुख खबरों को भी डिटेल में देखेंगे, अंत तक जुड़े रहिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है नीरज और आप देख रहे हैं career bit यूट्यूब चैनल। अगर आप इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। सबसे पहले बात करेंगे उत्तर प्रदेश बेसिक शिक्षा विभाग किस प्रकार से अभ्यर्थियों को गुमराह कर रहा है। उत्तर प्रदेश बेसिक शिक्षा विभाग अपने 100 दिन के कार्यकाल के दौरान किन उपलब्धियों को हासिल किया है, इसको बताने के लिए एक प्रेस वार्ता किया गया था, जिसमें माननीय बेसिक शिक्षा मंत्री जी भी उपस्थित थे। उनसे जब सवाल पूछा गया नई शिक्षक भर्ती के संदर्भ में, तो उन्होंने स्पष्ट शब्दों में कहा कि अभी तबादला किया जा रहा है बेसिक शिक्षा विभाग में और इसके बाद से फिर से छात्र शिक्षक अनुपात का आकलन किया जाएगा और अगर जरूरत महसूस होती है तो नई प्राथमिक स्तर की शिक्षक भर्ती का विज्ञापन जारी किया जा सकता है। अभी कुछ दिन पहले विधानसभा में माननीय बेसिक शिक्षा मंत्री जी ने एक प्रश्न के उत्तर में यह जवाब दिया था कि अभी वर्तमान में जो उत्तर प्रदेश के बेसिक स्कूलों में जो छात्र शिक्षक अनुपात है वो अड़तीस अनुपात एक का है और अगर शिक्षा मित्रों को काउंट कर लिया जाए यानी उसमें ऐड कर लिया जाए तो छब्बीस अनुपात एक का बन जाता है। जबकि माननीय सुप्रीम कोर्ट का आदेश है कि शिक्षा मित्रों को आप नियमित शिक्षक के तौर पर काउंट नहीं कर सकते। तो आरटी एक्ट और माननीय सुप्रीम कोर्ट के आदेश के अनुसार जो वर्तमान स्थिति है छात्र शिक्षक अनुपात का वो अड़तीस अनुपात एक का ही है, यानी कि अड़तीस छात्रों पर एक शिक्षक अभी वर्तमान में मौजूद है और मानक राइट टू एजुकेशन 2009 एक्ट के तहत 30 अनुपात एक का है, यानी 30 छात्रों पर ही एक शिक्षक होना चाहिए। यानी कहीं ना कहीं टीचर्स की रिक्वायरमेंट है, बहुत बड़ी संख्या में टीचर्स की वैकेंसी खाली है उत्तर प्रदेश में। अब छात्रों को गुमराह किस प्रकार से किया जा रहा है, आप इसका अंदाजा इसी बात से लगा सकते हैं कि माननीय बेसिक शिक्षा मंत्री और बेसिक शिक्षा विभाग ये कह रहा है कि पहले तबादले किए जाएंगे, उसके बाद छात्र शिक्षक का अनुपात का आकलन किया जाएगा। अब यहां पर देख लीजिए ट्रांसफर में होगा क्या, एक शिक्षक का किसी पर्टिकुलर एक स्कूल से दूसरे पर्टिकुलर स्कूल में ट्रांसफ़र होगा, ना तो शिक्षकों की इसमें आ, कमी होगी और ना ही शिक्षकों की बढ़ोतरी होगी। जो शिक्षक पहले से सिस्टम में मौजूद हैं उन्हीं शिक्षकों का बस इधर से उधर ट्रांसफ़र हो जाएगा, ना तो शिक्षक बढ़ रहे हैं ना तो घट रहे हैं। तो जो अनुपात है वो अनुपात तो अड़तीस अनुपात एक का ही रहेगा, क्योंकि सिस्टम में नए टीचर्स तो आ नहीं रहे हैं। तो आप भले ही तबादला कर दीजिए, ट्रांसफ़र कर दीजिए किसी भी शिक्षक का, तो अनुपात थोड़ी बदलने वाला है। तो छात्र शिक्षक अनुपात का ट्रांसफ़र के बाद फिर से आकलन करने का जो बयान दिया गया है वो पूरी तरीके से हास्यास्पद है और गले से ना उतरने वाला बयान है, क्योंकि आप सिर्फ ट्रांसफ़र कर रहे हैं, नए टीचर्स की हायर नहीं कर रहे हैं कि वो अनुपात बदल जाएगा। अनुपात ट्रांसफ़र के बाद भी अड़तीस अनुपात एक का ही रहेगा। कुल मिलाकर के ये है कि बेसिक शिक्षा विभाग नई प्राथमिक स्तर की शिक्षक भर्ती को लेकर के बिल्कुल भी गंभीर नहीं है। चलिए बढ़ते हैं अगली खबर की तरफ। जैसा कि आपको ज्ञात होगा, उत्तर प्रदेश में टीजीटी पीजीटी वर्ष 2022 का विज्ञापन जारी कर दिया गया है। टीजीटी पीजीटी की भर्ती में बाईस हजार पदों को और जोड़े जाने की मांग अभ्यर्थियों के द्वारा उठाई जा रही है और इसके संदर्भ में रविवार को ट्विटर कैंपेन अभ्यर्थियों के द्वारा चलाया गया। आप उसके संदर्भ में स्क्रीन पर एक आर्टिकल देख पा रहे होंगे। टीजीटी पीजीटी के विज्ञापन में तदर्थ शिक्षकों के पद भी किए जाएं शामिल। माननीय कोर्ट के द्वारा आदेश पारित किया गया था कि जो तदर्थ शिक्षक हैं उनके भी पद को विज्ञापित किया जाए और तदर्थ शिक्षकों के प्रत्येक एक वर्ष के अनुभव के आधार पर उनको डेढ़ अंक का अतिरिक्त भार दिया जाए और साथ ही साथ 30 वर्ष की सेवा के लिए अधिकतम 30 अंकों का भारांक उनको दिया जाए। जिस प्रकार से उनहत्तर हजार सहायक अध्यापकों की भर्ती में शिक्षा मित्रों को उनके प्रत्येक वर्ष के अनुभव के लिए ढाई अंक का अतिरिक्त भारांक दिया जाता था, उसी प्रकार से टीजीटी पीजीटी में भी तदर्थ शिक्षकों को प्रत्येक वर्ष के अनुभव के लिए डेढ़ अंक का भारांक दिए जाने के लिए माननीय कोर्ट ने कहा था। लेकिन अभ्यर्थी ये आरोप लगा रहे हैं कि जो जिला विद्यालय निरीक्षक हैं और जो प्रबंधक होते हैं अशासकीय सहायता प्राप्त विद्यालयों के, उनके मिली भगत की वजह से तदर्थ तदर्थ शिक्षकों के जो पद हैं वो जोड़े नहीं जा पा रहे हैं इस टीजीटी पीजीटी भर्ती के विज्ञापन में। अभ्यर्थियों ने ये आरोप लगाया कि अगर सही से आकलन किया जाए तो लगभग सत्ताईस हजार पद खाली हैं टीजीटी पीजीटी के, और उन सभी पदों को 2022 के विज्ञापन में जोड़ करके सत्ताईस हजार पदों पर भर्ती की मांग अभ्यर्थी सोशल मीडिया की साइट्स के माध्यम से उठा रहे हैं। चलिए बढ़ते हैं अगली खबर की तरफ। स्क्रीन पर आप एक आर्टिकल देख पा रहे होंगे, भर्ती में लेट लतीफी से आक्रोश, अग्निपथ पर उठाए सवाल। सलोरी मार्केट जो कि प्रयागराज में स्थित है, उसके पास रवि रविवार को छात्र युवा पंचायत का आयोजन हुआ, जिसमें छात्रों ने अपनी समस्याएं रखी। विभिन्न भर्तियों की तैयारी करने वाले छात्रों के द्वारा ये मीटिंग रखी गई थी कि किस प्रकार से जो लेट लतीफ़ी हो रही है उसको हैंडल किया जाए और किस प्रकार से सरकार पर दबाव बनाया जाए ताकि इन सभी भर्तियों में तेजी देखने को मिले। इन्हीं सब मुद्दों को लेकर के ये मीटिंग रखी गई थी, जिसमें रेलवे भर्ती में लेट लतीफ़ी को लेकर के छात्रों को हो रहे नुकसान को लेकर के सवाल उठाया गया। इसके बाद से इनके द्वारा कहा गया कि 2018 में टेक्नीशियन की भर्ती आई थी रेलवे में, जो अभी तक सब कुछ प्रोसेस हो चुका है लेकिन ज्वाइनिंग नहीं दी जा रही है। लगभग चार वर्ष पूरे हो चुके हैं। साथ ही साथ एसएससी की कांस्टेबल जीडी भर्ती 2018 के छात्रों को ज्वाइनिंग के लिए संघर्ष करना पड़ रहा है। अन्य भर्तियों का भी यही हाल है। एनटीपीसी ग्रुप डी अभी तक पूरी नहीं हो सकी है। पंचायत में छात्रों ने अग्निपथ योजना को लेकर भी सवाल उठाए हैं। राज्य की सभी भर्ती में लेट लतीफ़ी के कारण छात्रों के ओवर एज होने की समस्या पर भी नाराजगी जताई गई है। साथ ही साथ यहाँ पर कहा गया है कि एसआई भर्ती में जो उत्तर प्रदेश में दरोगा की भर्ती हुई थी उसमें बड़े स्तर पर धांधली की गई थी, जिस पर माननीय पूर्व मुख्यमंत्री जी के द्वारा भी वर्तमान में मुख्यमंत्री जी को एक पत्र भी लिखा गया था कि उसकी एक कमेटी बना करके एसआईटी से जांच उसकी कराई जाए, क्योंकि बड़े स्तर पर उसमें जो आरोपित छात्र हैं वो पकड़े भी गए हैं और कई साक्ष्य भी मिले हैं कि किस स्तर पर इसमें धांधली हुई है। बावजूद इसके उस भर्ती प्रक्रिया को पूरी तरीके से कंप्लीट करने पर राज्य सरकार तुली हुई है और जांच को लेकर के बिल्कुल भी गंभीर नहीं है। इसमें आरोप अभ्यर्थियों के द्वारा लगाया गया है कि भर्ती में काफ़ी छात्रों के लिप्त पाए जाने के बाद भी अब तक उसे रद्द नहीं किया गया है। पीईटी 2021 की पूरी नहीं हो सकी है भर्ती और बीच में ही पीईटी 2022 का फॉर्म आ चुका है। जैसा कि आपको ज्ञात होगा, पीईटी के स्कोर कार्ड की वैलिडिटी एक वर्ष होती है। अभ्यर्थी ये आरोप लगा रहे हैं कि पिछली पीईटी के आधार पर जो भर्तियां हैं अभी कंप्लीट हो, हो नहीं पा रही हैं और नई पीईटी का विज्ञापन जारी कर दिया गया है। अभ्यर्थी ये आरोप लगा रहे हैं कि साल दर साल इसकी वैलिडिटी से कोई फायदा नहीं होगा, कम से कम पाँच वर्ष इसकी वैलिडिटी रखा जाए। जिस प्रकार से पहले राज्य स्तर की जो टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट होती थी उसकी वैलिडिटी पाँच वर्ष होता था। चलिए बढ़ते हैं अगली खबर की तरफ। स्क्रीन पर आप एक आर्टिकल देख पा रहे होंगे, डीएलएड संस्थानों की बनाई जाएगी वेबसाइट, प्राचार्य को दिए गए निर्देश। जैसा कि आपको ज्ञात होगा, उत्तर प्रदेश में डीएलएड के लिए कुल इकतीस सौ निजी डीएलएड संस्थान हैं, यानी प्राइवेट कॉलेज हैं, जिसमें लगभग लगभग सवा दो लाख प्राइवेट सीटें होती हैं। इन निजी डीएलएड संस्थानों में 99% ऐसे संस्थान होते हैं जिनकी अपनी खुद की वेबसाइट नहीं होती है। सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी कार्यालय द्वारा जो डीएलएड में एडमिशन को लेकर के अभी हालत बनी हुई है कि बिल्कुल भी छात्र एडमिशन के लिए उत्सुक नहीं है, इन सबको देखते हुए सभी निजी डीएलएड संस्थानों के प्राचार्य को ये निर्देश दिया है कि आप अपने कॉलेज का एक वेबसाइट बनाइए और आपके कॉलेज में क्या सुविधाएं हैं, कितने छात्र हैं, क्या-क्या फैसिलिटीज आप देते हैं, इसके अलावा शिक्षकों की क्वालिफिकेशन क्या है, इन सब का रिकॉर्ड आप वेबसाइट पर डालिए। ये आदेश उसी बात को चरितार्थ करता है कि जैसे लोग करेले से भागते हैं तो आयोग उस करेले पर चाशनी चढ़ा करके लोगों के सामने पेश कर रहा है। कहने का मतलब कि बेसिक चीज़ें जिसकी वजह से एडमिशन की संख्या में और आवेदन की संख्या में कमी आई है, उस समस्याओं को फोकस ना करके आयोग उन बातों पर फोकस कर रहा है जिसका एडमिशन से कोई लेना देना ही नहीं होता है। बीएड में भी ऐसे बहुत से इंस्टीट्यूशंस हैं प्राइवेट में जिनके अपने खुद के वेबसाइट नहीं है, लेकिन फिर भी आप देखेंगे उसमें पौने सात लाख आवेदन आए हुए थे सत्र 2022-24 में एडमिशन के लिए। तो कॉलेज में क्या फैसिलिटी है उससे कोई मतलब ही नहीं है अभ्यर्थियों को। अभ्यर्थियों को ये मतलब है कि जब दो साल का उनका कोर्स कंप्लीट होगा तो क्या उनके पास अवसर रहेंगे। आज डीएलएड की जो हालत हुई है वो किसी से छुपी नहीं है और इन हालतों पर फोकस ना करते हुए सिर्फ ऊपरी ऊपरी चीज़ों पर फोकस करने से डीएलएड में प्रवेश के लिए छात्र उत्सुक नहीं होंगे। चलिए बात करेंगे अब डीएलएड सत्र 2022-24 में एडमिशन के लिए कुल कितने आवेदन हो चुके हैं। तो रजिस्ट्रेशन की संख्या अगर बात की जाए तो वो लगभग अस्सी हज़ार के आसपास पहुंच चुकी है। ये रजिस्ट्रेशन की संख्या है, मतलब कि अभी इसमें फ़ी पेमेंट करने के बाद से फाइनल जो फॉर्म होगा वो संख्या कम हो सकती है। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।